हेलो नमस्कार साथियों, welcome to my YouTube channel. आज की इस क्लास में अपन राजस्थान में सोलहवीं विधानसभा चुनाव संपन्न हुए हैं उनके बारे में चर्चा करने वाले हैं, जो प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और इस क्लास के अंदर सोलहवीं विधानसभा से संबंधित सटीक व फैक्ट के बारे में चर्चा करेंगे। तो आइए देखते हैं राजस्थान में कुल कितनी विधानसभा सीटें हैं। तो दोस्तों राजस्थान में कुल 200 विधानसभा सीटें हैं। कितनी हैं? 200। सोलह विधानसभा में कुल कितनी सीटों पर चुनाव हुए, यानी कि हाल ही में कितनी सीटों पर चुनाव हुए? तो दोस्तों एक सौ निन्यानवे सीटों पर चुनाव हुए। एक सीट पर चुनाव नहीं हुए, वह सीट कौन सी थी? करणपुर सीट। और कहाँ पड़ती है? श्री गंगानगर जिले में। तो इसका एक कारण है, श्री गंगानगर जिले की करणपुर सीट से कांग्रेस प्रत्याशी श्री गुरमीत सिंह कुन्नर की मृत्यु के कारण, कांग्रेस प्रत्याशी थे जिनका नाम था गुरमीत सिंह कुन्नर, उनकी मृत्यु हो गई थी, जिसके कारण उस सीट पर चुनाव नहीं हुए। तो साहब इस सीट पर चुनाव कब होंगे? तो इस सीट पर चुनाव होंगे आपके पाँच जनवरी को। कब होंगे दोस्तों? पाँच जनवरी को। और इस दिनांक की घोषणा भी आपके हो चुकी है। अगला फैक्ट देखते हैं दोस्तों, भाजपा को कुल सीट प्राप्त हुई, यानी कि हाल ही में चुनाव हुए हैं, इस चुनाव में भाजपा के कितने विधायक बने? तो भाजपा के एक सौ पंद्रह विधायक बने और कांग्रेस के कांग्रेस के बने एक उनसत्तर विधायक बने। कांग्रेस की कुल सीटें प्राप्त हुई, यानी कि कांग्रेस के कितने विधायक? उनसत्तर। अन्य दल और निर्दलीय सीट प्राप्त हुई, यानी निर्दलीय कितने विधायक बने? तो पंद्रह विधायक बने। कितने बने? पंद्रह। यदि इनको जोड़ा जाएगा तो आपके कितने आएंगे? एक सौ निन्यानवे सीटें। एक सीट पर नहीं हुए, श्री गंगानगर जिले की थी करणपुर सीट। अगला फैक्ट देखते हैं, राजस्थान के नवीनतम मुख्यमंत्री। तो आपको सभी को पता ही होगा अभी राजस्थान में मुख्यमंत्री का क्या नाम है, तो श्री भजनलाल शर्मा। कौन बने हैं? भजनलाल शर्मा। और दोस्तों ये जयपुर के सांगानेर निर्वाचन क्षेत्र से चुनाव जीतकर मुख्यमंत्री बने। तथा दोस्तों ये उन्नीस सौ सड़सठ में इनका जन्म हुआ था और ये मूल निवासी हैं भरतपुर के। कहाँ के हैं? भरतपुर के। इनके सामने थे कांग्रेस प्रत्याशी जिनका नाम था पुष्पेंद्र सिंह भारद्वाज। पुष्पेंद्र सिंह भारद्वाज को लगभग अड़चास हजार वोटों से हराकर भजन लाल जी शर्मा ने अपनी जीत दर्ज करवाई। अगला फैक्ट देखते हैं, राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री। तो राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री के अंदर देखते हैं मनोनीत मुख्यमंत्री। तो मनोनीत मुख्यमंत्री हीरालाल शास्त्री। कौन है? हीरालाल शास्त्री। बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है दोस्तों, ये आपके एग्जाम में पूछा गया है। दूसरा देखते हैं निर्वाचित मुख्यमंत्री। प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री कौन है? तो टीकाराम पालीवाल। कौन दोस्तों? टीकाराम पालीवाल। ठीक है दोस्तों, अगला फैक्ट देखते हैं। वर्तमान राजस्थान में कितने उप मुख्यमंत्री बने, यानी कि सोलहवीं विधानसभा चुनाव संपन्न हुए उनके अंदर कितने उप मुख्यमंत्री बने? तो दो बने। कितने बने हैं? दो। पहले का नाम है दिया कुमारी और इन्होंने जयपुर के विद्याधर नगर से निर्वाचन क्षेत्र से अपनी जीत दर्ज करवाई। दूसरे का नाम है प्रेमचंद बैरवा, इन्होंने जयपुर के दुद्दू निर्वाचन क्षेत्र से अपनी जीत दर्ज करवाई। अगला फैक्ट है दोस्तों, राजस्थान के प्रथम उप मुख्यमंत्री, राजस्थान के प्रथम उप मुख्यमंत्री, तो राजस्थान के प्रथम उप मुख्यमंत्री का नाम है टीकाराम पालीवाल। क्या नाम है दोस्तों? टीकाराम पालीवाल। अगर पूछा जाए राजस्थान के प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री का क्या नाम है, तो भी उनका क्या नाम है? टीकाराम पालीवाल। ये भी अपन पीछे पढ़ के आए हैं। और राजस्थान के प्रथम उप मुख्यमंत्री का भी क्या नाम है? टीकाराम पालीवाल। और राजस्थान में वर्तमान में कितने उप मुख्यमंत्री हैं? दो। पहली है दिया कुमारी, दूसरे है प्रेमचंद बैरवा। अगला फैक्ट है राजस्थान की प्रथम महिला उप मुख्यमंत्री, राजस्थान की प्रथम महिला उप मुख्यमंत्री, तो जिनका नाम है कमला बेनीवाल। क्या नाम है दोस्तों? कमला बेनीवाल। ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है दोस्तों। अगला फैक्ट है राजस्थान में सोलहवीं विधानसभा के अध्यक्ष, यहाँ पे प्रिंट मिस्टेक हो गई है, राजस्थान में सोलहवीं विधानसभा के अध्यक्ष जिनका नाम है वासुदेव देवनानी। क्या नाम है दोस्तों? वासुदेव देवनानी। और दोस्तों इन्होंने अजमेर के उत्तर से निर्वाचन क्षेत्र से अपनी जीत दर्ज करवाई। अगला फैक्ट देखते हैं दोस्तों, सोलहवीं विधानसभा में कुल महिला विधायक, तो सोलहवीं विधानसभा के अंदर कुल महिलाएं विधायक बनी बीस महिलाएं विधायक बनी। कितनी बनी? बीस, जिसमें से भाजपा महिला विधायक यानी कि बीजेपी पार्टी की महिला बनी विधायक, नौ महिलाएं बीजेपी पार्टी की बनी और नौ महिलाएं ही कांग्रेस पार्टी की बनी। तो दो महिलाएं निर्दलीय बनी। कितनी महिलाएं? दो महिलाएं निर्दलीय विधायक बनी। अगला फैक्ट है दोस्तों, सर्वाधिक बार निर्वाचित विधायक जिनका नाम है कालीचरण सर्राफ, और ये कितनी बार विधायक बने हैं? आठ बार विधायक बने हैं। यानी कि कार्यकाल होता है पाँच वर्ष, यानी आठ पंच चालीस, इनको चालीस वर्ष हो गए हैं विधायक बनते हुए। अगला फैक्ट है सबसे युवा विधायक जिनका नाम है रविंद्र सिंह भाटी और महज इनकी आयु है पच्चीस वर्ष। क्या है? पच्चीस वर्ष। और दोस्तों इन्होंने बाड़मेर के शिव विधानसभा क्षेत्र से अपनी जीत हासिल करी और इन्होंने दोस्तों निर्दलीय चुनाव लड़ा। किस प्रकार चुनाव लड़ा? निर्दलीय चुनाव लड़ा और जीत दर्ज कराई। अगला फैक्ट है सबसे बुजुर्ग विधायक। सबसे बुजुर्ग विधायक का नाम है हरिमोहन शर्मा और इनकी आयु है तिरासी वर्ष और ये बिलोंग करते हैं बूंदी से। कहाँ से? बूंदी से। ठीक है दोस्तों, ये अपना क्लास यहीं समाप्त होती है। फैक्ट कैसे लगे वीडियो में कमेंट करके बताइएगा। इसी प्रकार फैक्ट जानने के लिए कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।